हेलो नमस्कार साथियों, मैं मनीष यादव एक बार फिर आपके सामने एक बहुत बड़ी अपडेट लेकर UP DElEd btc admission 2024 के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। जो भी साथी 2024 सत्र में प्रवेश लेना चाहते हैं तो उनके लिए एडमिशन के जो द्वार हैं वो बहुत ही जल्दी खुलने वाले हैं। आप सबको मैं बता दूँ कि आपके जो एडमिशन के फॉर्म है, कई लोगों ने कयास लगाया था कि इस बार का सत्र जो है वो शून्य जाने वाला है। इस बार का सत्र शून्य नहीं जाएगा। हमारे बहुत सारे ऐसे साथी हैं, ये देखिए आप लोगों को एक ग्रुप दिखा देते हैं जो हमारा व्हाट्सएप पे ग्रुप चलता है, ऑल यूपी मैनेजर्स। यूपी के जितने भी डीएलएड के कॉलेज हैं उन सभी के मैनेजर्स का ये ग्रुप है। इसमें आए दिन हम सबके द्वारा ये प्रयास ये किया जाता है कि प्रयास किया जा रहा था लगातार कि इस बार सत्र शून्य नहीं जाना चाहिए। देखिए ये सूचना अभी नहीं, ये सूचना कम से कम 10-15 दिन पहले ही आई हुई थी। इसमें सभी को सूचित किया जा गया था कि btc का एडमिशन जो है शीघ्र शुरू होने जा रहा है, है ना। ये देखिए जब लखनऊ शासन को जब ये डेट शीट संबंधित जो भी ये प्रस्ताव था वो प्राप्त हुआ था, है ना। तो ये बहुत सारे ऐसे संगठन के ऐसे साथी हैं जो आए दिन लगातार प्रयास करते रहे और प्रयास करते भी रहते हैं निरंतर। तो फिलहाल अब जो सूचना है ये, ये आ गई है और इसके जो आवेदन हैं 2024 सत्र के रजिस्ट्रेशन आवेदन हेतु कल विज्ञप्ति जारी हो जाएगी, जिसमें आवेदन की जो अंतिम तिथि है वो 30 सितंबर निर्धारित की गई है, है ना। ये अभी 30 सितंबर इसको निर्धारित किया गया है। आगे जैसे ही आवेदन कम होते हैं तो उसकी संख्या को बढ़ाया जाता है, इसकी जो तारीख है उसको बढ़ाया जाता है। फिलहाल आप लोगों के लिए शुभ सूचना ये है कि आप लोगों के फॉर्म जो है वो आने वाले हैं। आप लोग तैयारी कर लीजिए, माइंड मेकअप कर लीजिए और साथ के साथ आपको कहाँ प्रवेश लेना है आप ये भी तय कर लीजिए। उस अमुक कॉलेज में आप संपर्क कर लीजिए कि हमें कितनी फ़ीस देनी है। इसके बाद परीक्षा के समय हमें जब हमारा एग्ज़ाम फॉर्म भरा जाएगा तब हम कितना देंगे, क्योंकि उसका शुल्क 600-700 निर्धारित होता है। कहीं 2000 लेते हैं, 3000 लेते हैं। ये सारी चीज़ें पहले से ही तय कर लीजिए, क्योंकि आप लोग अगर इतना अवेयर नहीं रहेंगे तो फिर बाद में आपसे बहुत पैसा लिया जाता है, कभी टीचिंग के नाम पे, है ना। तो इस तरीके की चीज़ें चलती रहती हैं। तो आप लोग पहले से अवेयर रहेंगे तो फिर आपकी बात पहले से फाइनल आएगी, तो आपको अधिक पैसे नहीं देने पड़ेंगे। सरकारी सीट कैसे मिलेगी? आपके मेरिट के आधार पे मिलेगी। मेरिट कैसे बनती है? दसवीं के, बारहवीं के और आपके स्नातक के जो अंक होते हैं उनसे आपकी मेरिट निर्धारित होती है। हर ज़िले की अलग अलग मेरिट होती है। किन्हीं ज़िले में अगर जैसे आवेदन होते हैं उस हिसाब से आपको सरकारी सीट और प्राइवेट सीट का आकलन किया जाता है। उसके बाद बात करते हैं कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स तैयार करने होंगे, है ना। एडमिशन के समय कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स तैयार करने होंगे और इस बार एडमिशन में मुश्किलें क्यों होने वाली हैं, क्योंकि इस बार आप लोगों ने देखा होगा अभी सत्ताईस हज़ार वैकेंसी का चल रहा है, है ना। तो इस समय क्या है, वैकेंसी का चल रहा है, तो कई लोगों में ऐसा रहता है कि भाई भर्ती आने वाली है, तो भर्ती जैसे ही आने वाली होती है तो कई लोग फिर डीएलएड में प्रवेश ले लेते हैं। तो इसलिए आपको क्या करना है कि अवेयर रहना है। अगर आपको डीएलएड करना है, अगर आपको डीएलएड में एडमिशन लेना है तो आप पहले से सजग रहिएगा। जहाँ भी लेना है आपको वहाँ कॉलेज में बात करके रखनी होगी, है ना। तो अगर आपको एडमिशन लेना है और फॉर्म आने वाले हैं तो उसके लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जिनकी आपको आवश्यकता पड़ेगी। आपके पास मेल आईडी होना चाहिए, मोबाइल नंबर होना चाहिए, एक्टिव होना चाहिए, फ़ोटो सिग्नेचर होना चाहिए, आपके जो अपने आपकी जो मार्कशीट है वो आपके पास होनी चाहिए, है ना, दसवीं की, बारहवीं की और स्नातक की। साथ के साथ आपके पास एक आईडी प्रूफ भी होना चाहिए। ये जो सारी चीज़ें हैं वो आपको एडमिशन के जब आप आवेदन करेंगे फॉर्म तो उसमें आपको चाहिए रहेगा। इसके बाद फ़ीस देखो, हो सकता है कि फ़ीस में कुछ बढ़ोतरी हो। फिलहाल जो फीस रहती थी वो जनरल ओबीसी के लिए छः सौ रुपये, एस सी एस टी के लिए चार सौ रुपये और जो पीएच स्टूडेंट होते हैं उनके लिए हंड्रेड रुपये। बाकी अगर जब हमारी काउंसलिंग होती है, है ना, काउंसलिंग के समय क्या होता है, फिर हमको ये सर्टिफिकेट चाहिए होते हैं, ये खैर बात की बात है। फ़िलहाल आप जो ऊपर जो मैंने आपको डॉक्यूमेंट बताए, इन डॉक्यूमेंट्स को तैयार रखिएगा। जब भी आप आवेदन करेंगे तो आप इनको अपने पास रख के, और एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखिएगा कि स्नातक में कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने स्नातक की परीक्षा दे दी है, उनका परिणाम नहीं आ पाया। फिलहाल अब तक तो सबका आ ही गया होगा, लेकिन फिर भी अगर किसी का ऐसा है तो आपके जो मूल अंक हैं आप उन्हीं को भरिएगा, क्योंकि बाद में इसमें त्रुटि सुधार का कोई मौका नहीं मिलता है, ठीक है ना। और अगर आपको कोई सुविधा है, असुविधा है, अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं इसके संबंध में, तो ये नंबर व्हाट्सएप पर है UP DElEd की क्लासेस के लिए, UP DElEd के नोट्स के लिए, तो आप अपने व्हाट्सएप पर इसको सेव करते हैं, सेव कर सकते हैं। अगर आपको कुछ पूछना है तो आप डायरेक्ट मैसेज करके भी पूछ सकते हैं। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको कोई शिकायत है, अगर आपको कोई सुझाव है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में भी दे सकते हैं। Thank you so much, bye bye, take care.